अगर आप लोग अपने घर के लिए या अपने ऑफिस के लिए एक vacuum cleaner ढूंढ रहे हैं तो एकदम सही वीडियो पे क्लिक किया है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपसे बहुत सारी चीज़ें शेयर करने वाले हैं जो आप लोगों को हकीकत में जान लेना चाहिए vacuum cleaner खरीदने से पहले। क्योंकि अगर इनमें से कोई एक चीज़ भी आप लोगों को नहीं पता हुई और आप लोगों ने vacuum cleaner खरीद लिया तो आप लोगों को रिग्रेट करना पड़ जाएगा और वो vacuum cleaner शायद आपके काम में उतने बेहतर तरीके से नहीं आ पाएगा। तो उसी चीज़ के लिए दोस्तों ये वीडियो हम आपके लिए लेके आ गए हैं। नमस्कार, मेरा नाम है Prashant Chaudhary, welcome to the product Bazaar. Let's dive into the video. दोस्तों देखो, vacuum cleaner में बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आप लोगों को जानने की जरूरत है vacuum cleaner को खरीदने से पहले। आपको ड्राई vacuum cleaner लेना है या dry and wet vacuum cleaner लेना है, उसकी जो सक्शन कैपेसिटी होती है वो कितनी होनी चाहिए, उसकी जो कोड लेंथ है वो कितनी बड़ी होनी चाहिए, अटैचमेंट्स कितने मिलनी चाहिए, ढेरों सारी चीजें होती है जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। और इसके अलावा vacuum cleaner बैगलेस लें या बैग वाला vacuum cleaner लेना चाहिए। तो ये सारी चीज़ों का कंफ्यूजन क्लियर करने के लिए हम आपके सामने आ गए हैं दोस्तों। सबसे पहले बात कर लेते हैं vacuum cleaner के बारे में कि कितने तरीके के vacuum cleaner होते हैं। सबसे पहला होता है भाई अपराइट या स्टिक vacuum cleaner. ये बेसिकली वायरलेस vacuum cleaner होता है। इसको आप घर में कहीं भी ले जा सकते हो, कहीं आपको उसमें वायर नहीं लगानी। 30 से 40 मिनट का आपको उसमें जो है बैकअप मिल जाता है, तो आप इजीली अपने घर को क्लीन कर सकते हो। लेकिन वायरलेस vacuum cleaner में आपको एक चीज़ मिलेगी कि वायरलेस है तो उसमें आपको उतना ज़्यादा सक्शन कैपेसिटी नहीं मिलेगी, अगर मिलेगी तो उसका बैकअप उतना ज़्यादा यहाँ पर नहीं होगा। इन अपराइट vacuum cleaner से आप अपनी वॉल या अपने कर्टेन, सोफाज वगैरह क्लीन नहीं कर सकते। बेसिकली आप जो है फ्लोर्स वगैरह ही इनसे क्लीन कर सकते हो। तो ये यहाँ पर एक लिमिटेशन रह जाती है अपराइट vacuum cleaner की। अब दूसरा आता है भाई कैनिस्टर vacuum cleaner. ये सबसे बेस्ट वैक्यूम क्लीनर्स होते हैं और हमारे इंडिया में ज़्यादातर यूज़ भी होते हैं। और इस वीडियो में हम आपको ये vacuum cleaner ही सजेस्ट करने वाले हैं, क्योंकि ये vacuum cleaner बेसिकली वायरलेस नहीं होते हैं, वायर्ड रहते हैं। तो इनकी जो सक्शन कैपेसिटी है वो ज़्यादा होता है, पावर आउटपुट ज़्यादा होता है, ज़्यादा अच्छे से आप इसमें क्लीनिंग कर पाओगे। प्लस आप अपनी वॉल को क्लीन कर सकते हो, कर्टेन्स को भी क्लीन कर सकते हो, सोफा भी क्लीन कर सकते हो। और ये आपको ड्राई ऑप्शंस में भी अवेलेबल मिल जाएंगे और ड्राई एंड वेट ऑप्शंस में भी अवेलेबल मिल जाएंगे। अब तीसरा होता है भाई रोबोटिक vacuum cleaner. ये रोबोटिक जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है उस तरीके के vacuum cleaner होते हैं। ज़्यादा कॉस्टली आते हैं इस टेक्नोलॉजी की वजह से, क्योंकि आप अपने फ़ोन से भी इनको यूज़ कर सकते हो ईजिली। इन वाले vacuum cleaner से आप बेसिकली अपना फ्लोर या कारपेट ही साफ कर सकते हो, बाकी हर तरीके की साफ सफाई आप इन vacuum cleaner से नहीं कर सकते। हाँ, ये भी आपको ड्राई एंड वेट दोनों ऑप्शन में अवेलेबल मिल जाते हैं। अब नंबर फोर्थ पे आता है भाई हैंडल vacuum cleaner. नाम से ही पता चल रहा है हैंडल, हाथ में जो पकड़ के अपन करते हैं। तो ये बेसिकली छोटे vacuum cleaner होते हैं। अगर हमें छोटे छोटे कोने में सफाई करनी हो बिल्कुल, तो ये vacuum cleaner इजीली काम में आ जाते हैं। हाथ से पकड़ के इजीली आप इनको कहीं से भी vacuum के थ्रू सफाई कर सकते हो। ये काफ़ी छोटे होते हैं, काफ़ी हैंडी होते हैं, इसी वजह से इनकी जो सक्शन कैपेसिटी होती है वो भी कम होती है और जो इनका कॉस्ट होता है वो भी कम होता है। बट बेसिकली इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कैनिस्टर वैक्यूम क्लीनर्स के बारे में आगे चल के। लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि ऐसी कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी है आप लोगों को जो पता होनी चाहिए vacuum cleaner खरीदने से पहले। तो सबसे पहली बात तो ये है कि भाई फिल्टर।
तो Vacuum Cleaner में ज़्यादातर हेपा फिल्टर यूज होता है। हेपा फिल्टर वाला ही Vacuum Cleaner अपने को लेना चाहिए, क्योंकि ये हेपा फिल्टर क्या करता है, आपका जो डस्ट होते हैं अप टू पॉइंट थ्री माइक्रोन तक के डस्ट पार्टिकल्स को ये एब्जॉर्ब कर लेता है। मतलब उतने डस्ट पार्टिकल जो अपने को अपनी आंखों से भी नहीं दिखते हैं उनको भी ये अपने एनवायरनमेंट में से हटा देता है। तो ये फिल्टर सबसे बेहतरीन होता है और हमने जितने भी Vacuum Cleaner आपको नीचे दिए हैं उन सभी में आपको यही फिल्टर मिलने वाला है। दूसरा है भाई suction capacity. Suction capacity basically kilo pascal में जो है नापी जाती है। अब सीधी सी बात है, जितनी ज़्यादा सक्शन कैपेसिटी होगी उतनी ही ज़्यादा अच्छे से आप साफ सफाई अपने घर में कर पाएंगे। अब नेक्स्ट पॉइंट ये है कि भाई हमारा जो Vacuum Cleaner होता है उसमें हमारे पास वेरिएबल स्पीड कंट्रोल्स होने चाहिए। मान के चलिए हमारा 2000 वोट का Vacuum Cleaner है और जो भी Vacuum Cleaner होता है वो जरूरी नहीं है कि वो आपको 2000 वोट पर ही चले। आप उसको अगर आपको जरूरत है 800 वोट पर भी चला पाओ, 1200 वोट पर भी चला पाओ एंड 1500 वोट पर भी चला पाओ। डिपेंड करता है किस तरीके की सफाई आपको करनी है। तो यहाँ पर variable speed controls vacuum cleaners में होने बहुत जरूरी है। अब नेक्स्ट चीज आती है कि भाई ड्राई Vacuum Cleaner लें या वेट Vacuum Cleaner लें। अब सीधी सी बात है, अगर आपको नॉर्मल साफ सफाई करनी है जहां पर गीला कुछ भी नहीं होगा तो आप ड्राई Vacuum Cleaner को ले सकते हो। लेकिन अगर आपको कोई गीली जगह जैसे वॉशरूम वगैरह कोई ऐसी चीजें भी साफ सफाई करनी है तो आप वेट Vacuum Cleaner की तरफ जा सकते हो। अब नेक्स्ट चीज आती है भाई कि बैगलेस Vacuum Cleaner ले या रिप्लेसेबल बैग वाला Vacuum Cleaner ले। अब ये चीजें समझनी बहुत जरूरी है। जिन लोगों को एलर्जी होती है धूल से, जैसे मेरे को छींकें आने लग जाती हैं धूल से, तो जिन लोगों को धूल से एलर्जी होती है या इन पार्टिकल से कोई अस्थमा वगैरह की कोई प्रॉब्लम रहती है, वो लोग ज़्यादातर रिप्लेसेबल बैग्स वाला ऑप्शंस मत चूज करो, आप ज़्यादातर बैगलेस वाले ऑप्शंस की तरफ ही जाओ। और जहाँ तक बात हुई रिप्लेसेबल बैग्स की, तो हम जैसे कि बाहर से रिप्लेसेबल बैग्स लेंगे तो वो भी कॉस्टली आते हैं, तो वहाँ पर भी आपके चार्जेस एक्स्ट्रा लगेंगे। तो यहाँ पर हम आपको खुद बैगलेस Vacuum Cleaner सजेस्ट करेंगे क्योंकि ज़्यादा बेस्ट होते हैं। आजकल तो ऐसे बैग्स वाले Vacuum Cleaners आते हैं जिनको आप यूज़ करके वॉश करके रीयूज कर सकते हो, मतलब आपको बाहर से रिप्लेसेबल बैग्स भी यूज़ नहीं करने पड़ेंगे। अब नेक्स्ट चीज़ आती है भाई अटैचमेंट। अटैचमेंट देख लेने चाहिए, जितने ज़्यादा अटैचमेंट होना है Vacuum Cleaner के साथ में उतने ज़्यादा अच्छा होता है। और एक और चीज़ आती है वायरलेस Vacuum Cleaner या वायर्ड Vacuum Cleaner, ये पॉइंट तो आता ही है ना कौन सा ले। तो सीधी सी बात है भाई, वायरलेस लोगे तो उसकी लिमिटेशंस रहेगी। हाँ, आप उसको पूरे घर में घूम के साफ सफाई कर सकते हो, 30-40 मिनट का आपको उसमें बैटरी बैकअप भी मिल जाएगा, लेकिन कुछ टाइम बाद में वो बैटरी जो है उसकी ड्रेन होनी भी शुरू हो जाएगी। और सीधी सी बात है, जो बैटरी वाले Vacuum Cleaners होते हैं उनकी जो सक्शन कैपेसिटी है वो उतनी अच्छी नहीं हो पाती जो आपको वायर्ड Vacuum Cleaners की मिलेगी। तो यहाँ पर इस वीडियो में हमने आपसे वायर्ड Vacuum Cleaner की ही बात की है। एक और चीज़ें कंसिडर करने वाला है वो है नॉइज़ लेवल, क्योंकि बहुत सारे Vacuum Cleaner ऐसे होते हैं जो घों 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 की आवाज़ करते हैं, बहुत इरिटेट कर देते हैं भाई, वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। But don't you worry guys, हमने इस वीडियो में ऐसे ही Vacuum Cleaners लिए हैं जिनका नॉइज़ लेवल सबसे कम हो। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इंडिया में आने वाले पांच सबसे बेस्ट Vacuum Cleaner की। सबसे पहले हम बात करेंगे ड्राई Vacuum Cleaners की, बाद में हम आपको wet and dry vacuum cleaners भी यहाँ पर सजेस्ट करेंगे। तो सबसे पहले नंबर पर आता है भाई यहाँ पर Inalsa का Clean Max Dry बैगलेस Vacuum Cleaner. दोस्तों बहुत प्यारा प्रोडक्ट आप लोगों को ये मिलने वाला है। काफी बढ़िया डिजाइन तो आपको इसमें मिल ही जाएगा, साथ साथ में इसमें आपको 1900 वोल्ट का पावरफुल मोटर मिलता है जिसकी सक्शन कैपेसिटी बहुत अच्छी है। आप इजीली हर तरीके की क्लीनिंग इस Vacuum Cleaner से कर सकते हो। इसमें आपको वेरिएबल स्पीड कंट्रोल्स भी मिल जाएंगे, मतलब अगर आपको नॉर्मल सफाई करनी है या कहीं ज्यादा डस्ट नहीं है तो अब 1900 वोल्ट आपको पूरा आउटपुट यूज करने की जरूरत नहीं है, आप कम आउटपुट में भी अपनी साफ सफाई कर सकते हो। इसके अलावा भाई इसमें आपको हेपा फिल्टर ही मिलता है जो मैंने आपको बताया था, और तीन लीटर की कैपेसिटी का इसमें आपको बैग मिलता है, मतलब तीन लीटर तक डस्ट वो जो है इकट्ठी करके रख सकता है। काफी ज्यादा एनर्जी एफिशिएंट Vacuum Cleaner भी दोस्तों आप लोगों के लिए रहने वाला है। पांच मीटर की इसकी बेसिकली आपको कॉर्ड लेंथ मिलती है और 1.8 मीटर की इसकी होज पाइप की आपको लेंथ मिल जाती है। और इस Vacuum Cleaner में आपको 360 डिग्री रबराइज्ड व्हील्स मिलते हैं, मतलब आप इसको किसी भी तरफ इजीली घुमा सकते हो, कोई भी इशू आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। बहुत सारी अटैचमेंट के साथ में बेसिकली ये Vacuum Cleaner आपको मिलता है, जैसे कि इसमें आपको टर्बो ब्रश मिल जाता है for pet hairs, two in one crevice nozzle round brush मिल जाता है, ट्यूब क्लिप मिल जाती है, एक मेटल टेलीस्कोपिक ट्यूब भी मिल जाती है और फ्लोर ब्रश भी आपको इसमें मिल जाता है। काफी कम नॉइज आपको इस Vacuum Cleaner में देखने को मिलेगी और दो साल की वारंटी देती है Inalsa कंपनी इस Vacuum Cleaner पे भाई। और 5800 रुपीज का आसपास का इसका प्राइस रहता है आज की डेट में। बाकी हो सकता है प्राइस आगे को जाके कुछ चेंज हो जाए, कम ज़्यादा हो जाए, उस चीज़ के लिए आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हो। ये सारे Vacuum Cleaners के जो लिंक्स हैं हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखे हैं। अब सेकंड नंबर पर आता है भाई Eureka Forbes का सुपर बैगलेस Vacuum Cleaner. भाई Eureka Forbes के बहुत प्यारे प्रोडक्ट्स आते हैं, भले ही वो आरओ हो या Vacuum Cleaner हो, क्योंकि इनकी जो मशीनरी होती है ना वो बेसिकली बहुत अच्छी होती है। ये Vacuum Cleaner दिखने में तो बहुत शानदार होने ही वाला है। इसके अलावा इसमें 1600 वोल्ट का पावरफुल आपको मोटर मिल जाता है, जिसमें आपको 21 किलो पास्कल की सक्शन कैपेसिटी मिल जाती है। मतलब जितना भी डर्ट और डस्ट होगा वो इजीली एब्जॉर्ब कर लेता है ये Vacuum Cleaner. इसमें भी दोस्तों आपको हेपा फिल्टर मिल जाता है। पांच मीटर कॉर्ड लेंथ के साथ में आपको ये Vacuum Cleaner मिलता है एंड वेरिएबल स्पीड कंट्रोल्स आपको इस Vacuum Cleaner में देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा इसमें दो लीटर डस्ट टैंक कैपेसिटी मिल जाती है, दो लीटर तक की डस्ट आपका Vacuum Cleaner अपने पास इकट्ठी करके रख सकता है। और भाई इसमें साइक्लोन सिस्टम भी आता है, मतलब बेसिकली ये टेक्नोलॉजी है जिससे जो डस्ट होती है वो आपके टैंक में आके अच्छे से इकट्ठी हो जाती है, इधर उधर जो है स्कैटर्ड नहीं होती है। और इसमें ऑटो कॉर्ड वाइंडर भी मिल जाता है, मतलब एक बटन के टच से आपकी जो कॉर्ड होगी ऑटोमेटिकली जो है फोल्ड हो जाएगी। बहुत सारे अटैचमेंट के साथ में आपको ये मिल जाता है, जैसे कि hose pipe, floor cum carpet brush, extension tubes, round brush, crevice nozzle and upholstery cleaner. और एक साल की वारंटी के साथ में लगभग साढ़े सात हजार रुपए का इसका प्राइस है आज की डेट में। But one of the best product होने वाला है दोस्तों आज की डेट में इस प्राइस रेंज में। इस प्रोडक्ट को भी आप कंसिडर कर सकते हो, इसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ। अब थर्ड नंबर पर आता है भाई हमारा favourite product Philips power pro bagless vacuum cleaner. बहुत ही पावरफुल मोटर इसमें आपको मिलता है 1900 वोल्ट का दोस्तों। काफी अच्छी सक्शन कैपेसिटी भी आपको मिल जाती है और फिलिप्स का प्रोडक्ट है तो आप समझ सकते हो आपको किसी भी तरीके की दिक्कत नहीं आने वाली आफ्टर सेल सर्विस में या मेंटेनेंस में। इस Vacuum Cleaner में भाई आपको 33 किलो पास्कल का सक्शन कैपेसिटी मिलती है। आप समझो कितनी ज्यादा कैपेसिटी आपको इसमें मिल रही है सक्शन कैपेसिटी। इसमें आपको पावर साइक्लोन 5 टेक्नोलॉजी मिल जाती है जो एयर से डस्ट को सेपरेट करती है और बहुत काम में भी आती है ये टेक्नोलॉजी। छह मीटर कॉर्ड लेंथ के साथ में आपको इसमें व्हील्स जो होते हैं काफी बड़े मिलते हैं, जो काफी ईजी मोशंस के लिए हेल्पफुल रहते हैं। अटैचमेंट्स की बात करें तो इसमें आपको टर्बो ब्रश नोजल और इंटीग्रेटेड सॉफ्ट ब्रश मिल जाएगा। इस vacuum cleaner में आपको EPA 10 फिल्टर मिलता है, जो कि हेल्दी एयर के लिए काफी ज्यादा अच्छे तरीके से काम में आता है। 82 डीबी का काफी कम नॉइज लेवल आपको इस vacuum cleaner में मिल जाता है दोस्तों। दो साल की वारंटी के साथ में आठ हजार रुपए के आसपास इस vacuum cleaner का प्राइस है, but one of the best product होने वाला है फॉर ड्राई vacuum क्लीन। तो इसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अब बात करते हैं for dry and wet cleaning. अगर आपको गीली चीजें भी साफ करनी है, वॉशरूम वगैरह या इस तरीके की आपको क्लीनिंग करनी है, तो dry and wet and dry दोनों वाले vacuum cleaner के बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले नंबर पर आता है Karcher W D three dry and wet vacuum cleaner. बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है। इसमें आपको जो है बैग अलग से डस्ट बैग मिलता है एंड आप इसमें वेट एंड ड्राई क्लीनिंग कर सकते हो विदाउट चेंजिंग एनी फिल्टर। और इस vacuum cleaner में आपको एक हज़ार वोट का पावरफुल मोटर मिलता है, जिससे आप wet and dry vacuum cleaning कर सकते हो। और उसके अलावा ब्लोअर फंक्शन भी मिल जाता है। कई बार ऐसी छोटी छोटी जगह होती है जहां पर vacuum cleaner नहीं पहुंच पाता, वहां पर आप ब्लोअर यूज कर सकते हो एंड इस vacuum cleaner से इजीली साफ सफाई कर सकते हो। जो इस wet and dry vacuum cleaner की कैपेसिटी है वो 17 लीटर की है, बट इसके अलावा जो ड्राई vacuum क्लीनिंग करोगे पेपर बैग यूज करना पड़ेगा अलग से फॉर ड्राई वैक्यूमिंग। पांच मीटर की कॉर्ड लेंथ आपको इस vacuum cleaner में मिल जाती है और कार्टेज फिल्टर के साथ में आपको मिलता है। काफी कम नॉइज लेवल के साथ में आपको ये vacuum cleaner मिलता है। और अगर बात करें अटैचमेंट्स की तो इसमें आपको दो सक्शन ट्यूब मिल जाती है, wet and dry floor nozzle मिल जाता है एंड क्रेवाइस नोजल भी मिल जाती है। एक साल की वारंटी के साथ में सात हजार रुपए का प्राइस है दोस्तों and one of the best product होने वाला है अगर आपको ड्राई एंड वेट दोनों तरीके की क्लीनिंग के लिए vacuum cleaner चाहिए तो। अब चलते हैं सबसे लास्ट प्रोडक्ट की तरफ भाई, और ये है American Micronic का super dry bagless vacuum cleaner. ये बहुत प्यारा vacuum cleaner है दोस्तों। सबसे अच्छी बात ये है कि ये इसमें आपको वॉशेबल बैग मिलते हैं, मतलब आप इजीली उसको यूज करके वॉश करके रीयूज कर सकते हो, जिसके बारे में हमने पहले बात की थी। इस vacuum cleaner में आपको 1600 वोल्ट का पावरफुल कॉपर मोटर मिलता है एंड उसके अलावा इसमें आपको 28 किलो पास्कल की सक्शन कैपेसिटी मिल जाती है, मतलब काफी ज्यादा सक्शन कैपेसिटी हो गई। हर तरीके की क्लीनिंग के लिए आप इन वैक्यूम क्लीनर्स को इस्तेमाल कर सकते हो। इस vacuum cleaner में भी आपको हेपा फिल्टर मिल जाएगा जो लगभग 99.97% तक के डस्ट पार्टिकल रिमूव कर देता है। और इसमें भी आपको wet and dry vacuum cleaner के साथ साथ में ब्लोअर फंक्शन मिल जाता है जो कि बहुत काम में आता है। बहुत प्यारा vacuum cleaner है दोस्तों। इवन इसमें आपको अटैचमेंट्स भी ढेर सारी मिल जाती है। वॉशेबल डस्ट बैग आपको इस vacuum cleaner में मिलते हैं एंड रबराइज्ड व्हील मिलते हैं, मतलब मूवी मूव करने में आपको इस vacuum cleaner को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। एक साल की वारंटी के साथ में जो उसका प्राइस है वो लगभग 9700 से 10000 के बीच में आता है, थोड़ा बहुत कम ज्यादा होता रहता है, वो आप नीचे लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। बट सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट होने वाला है दोस्तों ये दस हजार रुपए के अंदर। अगर आपको ड्राई और wet and dry vacuum cleaner चाहिए तो इस प्रोडक्ट को आप डेफिनेटली कंसिडर कीजिएगा। ये बेसिकली पांच सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट हैं इंडिया में आने वाले इस प्राइस रेंज के अंदर, जिनमें आपको किसी भी तरीके का इशू नहीं आएगा। और बाइंग गाइड तो हम डेफिनेटली आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बता चुके हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो से आपको कहीं ना कहीं थोड़ी सी मदद मिली होगी, आपका जो कंफ्यूजन है वो यहाँ पर दूर जरूर हुआ होगा। इनमें से कोई भी vacuum cleaner आपको खरीदना हो, सभी के लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप वहां से जाकर इजीली परचेज कर सकते हैं।
और अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी तो अपनी इस वीडियो को लाइक जरूर कर दो यार, अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो, क्योंकि इसी तरीके की वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ। तो see you guys in next video, thanks for watching Prashant Chaudhary.